ये बोई बच्चा है जो तुमने छोड़ दिया, कंस के लगा छोड़ दिया, तब छोड़ दिया, अब थोड़ी छोड़ूँगा पेरों की तरब से पकड़ के, पेर पकर की, गोमाई की दीवान में धरिवारो और ब्रसा देखी की बेटा की मैया को आओ तमारो पेरों की तरब से पकड़ के, जब चक्टान से पटका, तो उस बच्चे की मास की बोटियां बोटियां बेखरी गई पच्छाण खा के देवकी गरी गई महराज देवकी की भरियाई हिल लगी अब नहीं मन भी रोई गई का चु कहना सकी दिल की ऐसो भाईया पत्थर बहो कलेगो नाई बिगिलो ए देवकी ने कुछ नहीं कहा कलसने देवकी के बच्चे को मौत की घाट उतार दिया देखती रही बेहोस होके गरी गई कलसने देवकी के एक बच्चा नहीं इसी तरह से छे बच्चों को मौत के घाट उतार दिया छे बच्चा बार दिये देवकी के साथ मा गर्ब जब देवकी के आया तो भग्मान वहाँ एक चाल चलते है योग माय अद्वारा देवकी के गर्ब से निकाल करके रोहिडी के गरब पहुँचाया ये रोहिडी बस देवकी दूसरी पत्री थी जो गोकल में रहती थी जब बहाँ बच्चा पेदा होगा तो उस बच्चे का नाम रखा गया बल्राम और इधर पूरी मतुरा में खबर भेज़ दी गई कि देवकी का साथ मां गर्ब खंडित हो गया अब चले आठ में गर्ब में स्वेम भगवार आगया समय जिस समय को रिसी महत्माओं को दीन दुकियों को बेसमरी से इंतिजार था बहादों का महीना किस्च पच्च अस्वी दिन बुदवार को चले रहुआ इधर कंस सब को तैयारियों में लगा दीता है आगया है समय कुर्बानी का ये वक्त आना का नहीं का नहीं आई जाए एक एक पहरे दह लगता था दद्दश भीस दिस लगिए जाकते रहो एक दूसरे को आबादते रहो सोना नहीं सोना नहीं खड़े नहीं जैसे ही वेरा काल पैदा हो आके हमें बताना इतनी दुर्दसा के साथ मारूंगा तो देखने बालों का कले जाहिल जाईगा समझ जाएगे दुनिया के लाग कंस का काल मारा गया कंस अमर है अमर तैयारियों में लग गया कंस बहाँ ऐसा ही नहीं आठबे गर्वगी बारी थी अरुप कंस कया तैयारी थी और राजाता पहरेदारी में उतजेल में महने विचारी थी साबान सजाए जाने लगे साबर सबर जाने लगे दूतिया बुलाई जाने लगी भाटक के पहराबालों पैटों किया विचाही जाने लगे कंस जिस समय तैयारियों में लगता है एदर भगवान चले बहादों का महीना अस्तमी दिन बुदबार को धीरे धीरे पानी की बरसात हो रही है उन पहरे दारों के साथ कुछ घात हो रही है जैसे जैसे रात हो रही है ऐसा लगता है कि भगवान की कुछ बात हो रही है जैसे जैसे रात हो रही है पैरे दार गहरी नीद में सोती गए और इधर चले बहादार पैरे दार सो रहे हैं नीद में इतने में उस जे लकी और एक चमकी उठी दीवार तो केदी भगतन के यां प्रभवाए जगदाधार जेल की दीवार चमकने लगी बस देव रो देव की उठकर के बैठके सोचे लगे परमात्मा जेनी मालूम पढ़ रहा के हम स्वर्ग में आ गए या स्वर्ग खुद चलके हमारे पास आ गया भगवान की तस्वीर नजर आई तो बस देव दोनों हाज जोड के बोले महराज हम आपके क्या सेवा करें भगवान बोले भगतो हम सेवा कराने नहीं बलके उल्टी सेवा करने आए हैं अब हमारे पास जादा समय नहीं है बात करने का अब अधिकबात का समय नहीं और लीला करने का मौका दो और राती ही रात में किसी तरह है और मुझे को गोकुल में पहुचा दो हो सके तो राती रात में नंद बाबा किया हमें छोड़े आना ये सब कहने के बाद भगवान एक जरा से सिसु बने आगे देवकी की गोदी में भोलिय भगबर्शल भगवान लगी एसा ही नहीं कि बादों की राती काली धूकी है अंदिरिया